चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में हमने जितने भी वीडियो बनाया है तो आप लोग प्लेलिस्ट में भी जाकर यहाँ पर पढ़ सकते हैं। चलिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर कि गारो, खासी और जयंतियाँ जनजातियाँ मुख्यतः कहाँ पर पाई जाती हैं? गारो, खासी, जयंतियाँ जो आपकी जनजाति हैं ये कहाँ पर पाई जाती हैं? कहाँ पर पाई जाती हैं भाई? तो ये ऑप्शन आपका राइट अगर आपने चुना है ए नंबर तो बिल्कुल सही है। ये आपकी गारो, खासी, जयंतियाँ आपकी पहाड़ियाँ आपकी मेघालय राज्य में पाई जाती हैं। कहाँ पर? मेघालय राज्य में पाई जाती हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, कह रहा आपसे चेंचू जनजाति निम्नलिखित में से किस प्रदेश के निवासी है? एक जनजाति है चेंचू, तो चेंचू जनजाति जो आपकी है किस प्रदेश के निवासी है? तो ये आपकी जनजाति है आपके आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर? ऑप्शन के अनुसार आपको देखना है। या देखिए चेंचू दक्षिण भारत की प्रमुख जनजाति है जो आंध्र प्रदेश के आपके नल्ला मल्ला पर्वतीय क्षेत्र में निवास करती है। और यह क्षेत्र में कह सकते हैं कि ये जो जनजाति है केरल के भी कुछ क्षेत्र में पाई जाती है। और एक पॉइंट आपका इस जनजाति से महत्वपूर्ण निकल के आता है कि ये विधवा विवाह को भी महत्व देती है। विधवा विवाह को जो महत्व देने वाली जनजाति कौन है? चेंचू जनजाति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य टोडाओं का निवास स्थान है? अर्थात एक जनजाति है टोडा जनजाति, वही दिया आपका टोडाओं का निवास स्थान है। तो आपका ये स्थान आपका कौन सा है? तमिलनाडु। याद रखिए टोडा जनजाति तमिलनाडु राज्य में पाई जाती है जो नीलगिरी पहाड़ियों में निवास करती है। और इसमें अगर बात करें तो बहुपति विवाह प्रथा प्रचलित है और इसका मुख्य व्यवसाय है आपका पशुपालन, ठीक है। जो आपकी टोडा जनजाति है इसमें आपके बहुपति विवाह पर मतलब कह सकते हैं प्रचलित है और आपकी कह सकते हैं पशुपालन भी इनमें बहुत प्रचलित है। मतलब व्यवसाय इनका क्या है? पशुपालन आपके टोडा। कहाँ पर? आपके तमिलनाडु में, जो एक पहाड़ी है आपकी नीलगिरी पहाड़ी, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपके निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि वर्ष 2014 में से किसे शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है? 2014 की बात कह रहा है तो याद रखिए वर्तमान समय तक भारत में कुल छह भाषाओं को संसद द्वारा शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। एक आपकी कह सकते हैं तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और आपकी 2014 में दी गई है ओडिशा को, ठीक है, ओडिशा को दी गई। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर आपका ओडिशा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अंडी और ओपोर तीपी नाम से प्रचलित विवाह किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? देखो यहाँ पर अंडी का मतलब क्या होता है? अंडी विवाह मतलब होता है कि वार्ता के द्वारा विवाह, ठीक है, वार्ता के द्वारा विवाह। और आपका ओपोर तीपी का मतलब होता है अपहरण के द्वारा विवाह, अर्थात वार्ता के द्वारा विवाह और आपका अपहरण के द्वारा विवाह जो प्रचलित है वो आपकी कहाँ पर है? आपके हो जनजाति में। किसमें? आपके हो जनजाति में। जो आपकी हो जनजाति है वो आपकी कहाँ पर? तो आपकी झारखंड, मतलब कि जो सर्वाधिक संकेंद्रण जगह है वो आपकी झारखंड क्षेत्र में आपकी है, और कुछ आपकी पाई जाती है उड़ीसा में भी, ठीक है। तो हो जनजाति मैक्सिमम आपके है झारखंड में। समझ में आ गया नहीं क्वेश्चन का जवाब? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि निम्नलिखित में से वह क्षेत्र जहाँ अनुसूचित जाति, कौन सी यहाँ पर अनुसूचित जाति कह रहा है, अनुसूचित जाति बोलते हैं आपके एससी को, ठीक है। तो निम्नलिखित में से वह क्षेत्र जहाँ अनुसूचित जाति का सर्वाधिक संकेंद्रण है, तो आपकी अनुसूचित जाति जो एससी रहती है वो आपके 2011 के अनुसार आपके किस एरिए में, तो ये रहती है आपके भारत व गंगा, भारत मतलब भारत में कहाँ, गंगा के क्षेत्र में जो आपकी है वहाँ पर आपकी है, ठीक है। बी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि सहरुल त्यौहार कौन सी जनजाति मनाती है? सर सहरुल त्यौहार, तो ये सहरुल शब्द है क्या? तो सहरुल का तात्पर्य होता है वृक्षों की पूजा से, ठीक है, वृक्षों की पूजा से। तो याद रखिए सहरुल त्यौहार कौन सी जनजाति है? तो यह त्यौहार झारखंड क्षेत्र के उरांव, कौन सा? उरांव, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा उरांव, मुंडा और हो जनजातियों द्वारा आपका प्रत्येक वर्ष हिंदू कैलेंडर के प्रथम माह जो कि चैत्र में मनाया जाता है, ठीक है। आपका कौन सा? सहरुल त्यौहार। सहरुल का मतलब होता है वृक्षों की पूजा से। ओके, आंसर आपका यहाँ पर ए हो जाएगा उरांव। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि प्रजातीय समूह मंगोलियाड भारत में कहाँ पाए जाते हैं? तो देखो आपके भारत में मंगोली जो आपके थे, मंगोलियाड, मंगोलियाड आपके कहाँ से? तो आपके चाइना वाले एरिया से। तो भारत में चाइना वाले एरिया से जो आपके आए मंगोलियाड, तो ये आपका एरिया कौन पड़ेगा? तो ये एरिया पड़ेगा ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, उत्तर पूर्व क्षेत्र। अर्थात जो मंगोलियाड आपकी जनजाति हैं या प्रजाति है वो आपकी कहाँ पर निवास किया है? तो आपके उत्तर पूर्व क्षेत्र में, आपके कह सकते हैं उत्तर पूर्व क्षेत्र में आप देखते हैं जैसे नेपाल का तराई एरिया है, सिक्किम में है, उत्तराखंड में, ऐसी एरिया में है, अर्थात उत्तर पूर्वी क्षेत्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि ऋतु प्रवास किया करते हैं, ऋतु प्रवास किया करते हैं, तो भाई आपकी ये कौन सी जनजाति है जो ऋतु प्रवास करती है? तो याद रखिए आपकी जनजाति है भूटिया जनजाति। कौन सी है? भूटिया जनजाति है जो ऋतु प्रवास करती है। और ये जो ज़्यादा से ज़्यादा पाई जाती है, सर्वाधिक आबादी भूटिया की है, वो आपके उत्तराखंड में है। कहाँ पर है? उत्तराखंड में आपकी जनजाति है भूटिया जनजाति, जो सर्वाधिक मात्रा में वैसे है। और वैसे देखा जाए तो कुछ जनजाति आपके जो तिब्बती एरिया है, तिब्बती एरिया में कह सकते हैं कि इसमें पड़ती है, सिक्किम एरिया में कुछ आपको होती है, लेकिन मैक्सिमम आपके उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय कौन है? जवाब दीजिए भाई, भारत में सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय, इस प्रश्न का जवाब आप दो, आप लोग देंगे, क्योंकि इस प्रश्न का जवाब लगभग 99 बच्चों का जवाब बिल्कुल पता होगा कि इसका जवाब क्या है। ठीक है, इसका जवाब आप लोग दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि आपातानी कहाँ का मुख्य जनजाति समूह है? कौन सा? आपातानी कहाँ का मुख्य जनजाति समूह है? तो ये जनजातीय समूह आपका कहाँ का है? ये है आपके अरुणाचल प्रदेश का। कहाँ का है? ये जनजाति आपका है अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। और यहाँ पर आपके डफला, मिसमी, मोंगा, मोपा आदि जनजातियाँ आपकी निवास करती हैं। ठीक है, और ये जो आपकी जनजातियाँ हैं वो आपकी चावल की खेती के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कह सकते हैं प्रचलित हैं, मतलब चावल की खेती करती हैं तथा पर्यावरण संरक्षण में ज़्यादा योगदान देती हैं आपकी जो आपातानी आपकी जनजाति है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्न में से कौन धौलाधार श्रेणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है? धौलाधार श्रेणी में तो भाई आती है धौलाधार श्रेणी कहाँ पर आती है? धौलाधार श्रेणी जो आपकी आती है वो आपकी हिमाचल प्रदेश में लगभग। ठीक है, तो आपकी हिमाचल प्रदेश की जहाँ पर आपकी चंपा तथा कांगड़ा आदि जिलों तक आपका विस्तृत है आपका ये धौलाधार श्रेणी। यहाँ पर आपकी जनजाति है वो आपकी गद्दी जनजाति, कौन सी है? गद्दी जनजाति है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत के स्थलाकृति मानचित्र निम्न से कौन सा संस्थान बनाता है? जो आपकी स्थलाकृति मानचित्र है ये आपकी कौन सी संस्था बनाती है? जवाब दीजिए भाई। तो ये आपका जो मानचित्र बनाती है वो आपकी कौन सी बनाती है? ऑप्शन राइट आपका बताइए यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, भारतीय सर्वेक्षण विभाग बनाती है। ठीक है, भारत का जो स्थलाकृति मानचित्र है वो आपका भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा तैयार किया जाता है। विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत देखा जाए तो राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्र संगठन आपका भारतीय सर्वेक्षण विभाग आपका कार्य करता है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो आपकी हुई थी सत्रह सौ सिक्सटी नाइन में, ठीक है, सत्रह सॉरी सड़सठ में, सत्रह सड़सठ में इसकी इसमें स्थापना हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि दक्षिणी ध्रुव प्रदेश अर्थात अंटार्कटिका में स्थित भारत के स्थायी अनुसंधान का नाम क्या है? स्थायी अनुसंधान का नाम क्या है जो कि आपके दक्षिणी ध्रुव प्रदेश अंटार्कटिका में स्थित है? तो याद रखिए अंटार्कटिका में स्थित आपकी दक्षिण गंगोत्री कौन सी है? दक्षिण गंगोत्री है जो कि भारत के स्थायी अनुसंधान केंद्र का नाम है। और इसके अतिरिक्त यहाँ पर और भी हैं, जैसे आपकी मैत्री कौन सी है? मैत्री है, और आपकी एक भारती नाम से दो अन्य केंद्र भी आपके यहाँ पर हैं। और वर्तमान में दक्षिण गंगोत्री अनुसंधान केंद्र आपका नष्ट हो चुका है। ठीक है, ये आपका वर्तमान में नष्ट हो चुका है, इसलिए क्वेश्चन आपका बन सकता है। ठीक है, ये आपके अनुसंधान के लिए वहां पर जाते हैं अंटार्कटिका में। लगभग देखा जाए सभी देशों के अनुसंधान आपके अंटार्कटिका में है। नेक्स्ट कर आपसे कि कौन सही सुमेलित नहीं है, कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए भाई यहाँ पर जो श्री हरिकोटा है कहाँ पर है? आपके आंध्र प्रदेश में है। कौन से राज्य में? आंध्र प्रदेश में है।
थुम्बा आपका जो है, थुम्बा कहाँ पड़ता है? आपके केरल में पड़ता है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर आपका कर्नाटक दिया है, तो भाई भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर आपके कर्नाटक में नहीं है, ये आपके महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। इस प्रकार से ये आपका गलत है। पोखरण आपके कहाँ है? राजस्थान में, ठीक है। तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा सी हो जाएगा। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर आपके कहाँ पर है? ये आपके महाराष्ट्र में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, निम्नलिखित में से किस राज्य की भूमि भारत के पूर्वी और पश्चिमी दोनों तटों पर स्थित है? मतलब आपकी जो भारत है, तो देखिए ऐसे भारत है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूर्वी घाट, ये पश्चिमी घाट, इन दोनों तटों पर आपका ऐसा कौन सा राज्य है? जवाब दीजिए भाई। तो यहाँ पर आपका चार का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा ए नंबर पुदुचेरी, ठीक है। कौन सा? पुदुचेरी। मतलब पुदुचेरी एक संघ शासित क्षेत्र आपकी है और ये भारत के पूर्वी और पश्चिमी दोनों तटों पर स्थित है। कैसे? तो जो नए बच्चे वो नहीं समझेंगे, आपको बता दें पुदुचेरी जो है वो आपके चार जिलों पर आपकी है। पुदुचेरी या कराईकाल जो कि आपके तमिलनाडु में है, मतलब आपका पुदुचेरी और एक दूसरा आपका कराईकाल जो कि वो भी आपका पुदुचेरी में ही है, ठीक है। ये आपका पड़ता है तमिलनाडु में। यमन पड़ता है आपके आंध्र प्रदेश में, ये आपका पुदुचेरी का ही भाग है, ठीक है। और एक माहे पड़ता है जो कि आपके कहाँ है? माहे आपके केरल तट में है। इस प्रकार जो पुदुचेरी बसा है वो चार आपके तीन राज्य हैं और चार आपके हैं, मतलब तीन आपके राज्य हो गए कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और आपके केरल, ठीक है। और सॉरी तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और आपके केरल, इन तीनों में आपके हैं कौन सी? पुदुचेरी बसा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को क्या कहते हैं? जो आपके आंध्र प्रदेश है और आपका तमिलनाडु, अर्थात ये वाला एरिया जो आपका है ये आपका कौन सा तट है? इस तट को बोलते हैं हम लोग कोरोमंडल। क्या बोलते हैं भाई? तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कोरोमंडल तट कहते हैं, जबकि पश्चिमी घाट में केरल के तट को बोलते हैं हम लोग, इस तट को बोलते हैं मालाबार तट, ठीक है, मालाबार। तो इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका पाँच का हो जाएगा बी, कोरोमंडल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि दीव एक द्वीप है, दीव एक द्वीप है, तो द्वीप क्या है? तो आपका पता है कि द्वीप जो आपका है वो एक दमन एवं दीव जो कि केंद्र शासित प्रदेश का एक हिस्सा है, जो कि एक द्वीप है और यह गुजरात राज्य से कुछ दूरी पर अरब सागर में स्थित है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, गुजरात राज्य से कुछ दूरी पर आपके अरब सागर में स्थित है आपका जो द्वीप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? जवाब दीजिए भाई। तो पिपली घाट दर्रा जो आपका स्थित है ये आपके कहाँ पर है? अरावली पहाड़ी पर। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, अरावली पहाड़ी पर है, ठीक है।
और पश्चिमी घाट में तीन मुख्य दर्रे हैं, जैसे कि आपका भारत है तो इस भारत में आपके पश्चिमी घाट में तीन आपके मुख्य दर्रे हैं। एक है आपका थाल घाट, थाल घाट जो कि मुंबई और नासिक के लिए रास्ता जोड़ता है। भोर घाट, भोर घाट आपका मुंबई पुणे के लिए है। और एक है पाल घाट जो कि आपके कहाँ पर है, कोच्चि तेल चेन्नई के बीच में आपका है, ठीक है। तो इन दर्रों को आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं? किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं भाई? तो ये बोलते हैं आपके पंचमढ़ी को। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा पंचमढ़ी। जो आपका ये पड़ता कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के स्थित पंचमढ़ी पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा श्रेणी के बीच स्थित होने और इसे दूर स्थलों पर अवस्थित कारण इसे सतपुड़ा की रानी भी कहते हैं, ठीक है। आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे कि पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी किसका अध्ययन है? तो आप देखते हैं कि पेट्रोलॉजी में जो हम लोग अध्ययन करते हैं वो चट्टानों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। देखो पेट्रोलॉजी में जो आपका होता है, पेट्रोलॉजी में चट्टानों का, ठीक है, अर्थात कह सकते हैं शैलकी का अध्ययन करते हैं। और आपके जियोलॉजी में, अर्थात जियोलॉजी, जियोलॉजी के अंतर्गत ये एक शाखा उसकी है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? भारत में कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? तो देख सकते हैं लगभग क्वेश्चन आपके नए नए क्वेश्चन हैं और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो खुला नाला कहते हैं आपके यमुना नदी को। ऑप्शन आपका बी, यमुना नदी को खुला नाला कहते हैं। ऐसा इसके अत्यधिक प्रदूषण होने के कारण कहा जाता है। और इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं टोंस, चंबल, सिंध, बेतवा, केन आदि हैं, ठीक है। और दिल्ली से प्रवाहित होते समय यमुना गंदा नाला बन जाती है, अर्थात दिल्ली से जैसे प्रवाहित होती है तो उस समय यम, जो यमुना है वो गंदा नाला बन जाती है, इतनी प्रदूषित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है, विजयवाड़ा किस नदी के किनारे स्थित है? जवाब दीजिए, विजयवाड़ा किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये स्थित है आपकी कृष्णा नदी। ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पर बी, आपके कृष्णा नदी के किनारे आपका बसा है। देखो विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में कृष्णा नदी पर अवस्थित है, ठीक है। और यह आंध्र प्रदेश का तीसरा सबसे बड़ा, अर्थात हैदराबाद और विशाखापत्तनम के बाद ये तीसरा सबसे बड़ा शहर भी है, ठीक है। कौन सा आपका? विजयवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि पर्यावरणीय आयोजन के साथ मूलतः संबंधित संगठन, अर्थात पर्यावरणीय जो आपका आयोजन करती है तो उसकी जो आपकी संस्था है आपकी कौन सी है? ये संस्था है आपकी ऑप्शन बी हो जाएगा आपकी एन ई ई आर आई, अर्थात national environmental engineering research institute, अर्थात पर्यावरणीय आयोजन के साथ मूलतः संबंधित आपका संगठन है। और इसकी स्थापना हुई थी आपकी उन्नीस सौ अट्ठावन में नागपुर में हुई थी इस आपके संगठन की स्थापना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि कुगटी वन्य पशु विहार किस राज्य में है? कुगटी वन्य पशु विहार किस राज्य में है? तो ये आपके पड़ता है हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर? कुगटी वन्य पशु विहार आपका जो है वो आपके हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में अवस्थित है, चंबा जिले में। और हिमाचल प्रदेश में पांच राष्ट्रीय उद्यान भी जो हैं, ठीक है, great Himalaya national park, Pin Ghati national park, Indra Kila national park और खीर गंगा नेशनल पार्क और पांचवा आपका है सिबलबाड़ा नेशनल पार्क। ये आपके हिमाचल प्रदेश पांच, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, ऊपरी ब्रह्मपुत्र नदी में पाया जाने वाला मुख्य खनिज है। ऊपरी ब्रह्मपुत्र नदी में पाया जाने वाला मुख्य खनिज कौन सा है? तो ये खनिज है आपका कौन? ऑप्शन आपका सी, पेट्रोलियम। कौन सा है? पेट्रोलियम है, या देश की सबसे पुरानी तेल की एक पेटी भी कहा जाता है इसे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि मुंबई हाई किससे संबंधित है? बताइए भाई, मुंबई हाई किससे संबंधित है? तो ये संबंधित आपकी पेट्रोलियम से। किससे? पेट्रोलियम से, याद रखिए मुंबई हाई पेट्रोलियम और उसके निक्षेपण उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आपका बी नंबर, पेट्रोलियम से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि भारत में लिंगानुपात की गणना कैसे की जाती है? भारत में लिंगानुपात की गणना कैसे की जाती है? जवाब दीजिए भाई। और आपकी जनगणना से कम से कम दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो भारत में लिंगानुपात की जो जनगणना अर्थात गणना की जाती है वो की जाती है प्रति हजार पुरुषों व स्त्रियों की संख्या के आधार पर, ठीक है। भारत में जो आपकी होती है लिंगानुपात वो प्रति हजार पुरुषों व स्त्रियों की संख्या के आधार पर करते हैं। और आपके 2011 की जनगणना के आधार पर भारत का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ तैंतालीस है, ठीक है, नौ सौ तैंतालीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं? जनसंख्या घनत्व से आप क्या, तो जनसंख्या घनत्व क्या होता है? जनसंख्या घनत्व होता है प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वालों लोगों की संख्या, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या होती है, ठीक है। और 2011 में, 2011 में जो जनसंख्या घनत्व है वो आपका है तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर। सर्वाधिक जनघनत्व आपका है बिहार का, जहां पर आपके ग्यारह सौ छः प्रति व्यक्ति वर्ग निवास करते हैं, और केंद्र शासित प्रदेश में आपकी दिल्ली आती है, ठीक है, जो वहाँ पर सबसे ज़्यादा जनघनत्व आपका है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आता है, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित राज्यों में से सर्वोच्च साक्षरता दर किस राज्य में है? जवाब दीजिए यहाँ पर भाई कि निम्नलिखित में से सर्वोच्च साक्षरता दर किस राज्य में है। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। पसंद आया है तो वीडियो लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।